ओम श्रीगने शायन नमः स्वागत है मित्रो आप सभी का आपके अपने यूटूब चैनल धानू की दुनिया में आज का दिन बहुत खास है बहुत सारे बदलाव परिवर्तन आपको देखने को मिलेंगे यानि कि 30 जून का दिन महीने का आखरी दिन दानोराशी वाले जात्कों के लिए कैसा रहेगा इस वीडियो में हम लोग यही पूरी विस्तार से जानेंगे हर एक बात आपके लिए बहुत ही महत्तोपोर्ण है इसलिए बड़े द्यान से सुनियेगा तो चलिए सुरुआत करते हैं दोस्तों वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है विनमर निवेदन है किस वीडियो को लाइक कर दें कमेंट सेक्षन में जय बहुले नाथ लिखना ना भूलियेगा बहुले नाथ के क्रिपा जो है सदा आपके उपर बनी रहे आपकी सारे कष्टों को भूले नाथ दूर करें यही कामना उनसे हमारी रहेगी तो चलिए सुरुआत करते हैं जानते हैं आज का दिन आपके लिए यानि की धानो राशी वाले जातकों के लिए कैसी रहेगी यह चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजेगा दोस्तों आज की दिन आपकी समझदारी और साहस की हर जगह सराहना होगी आफिस में शेह कर्मियों कसे किसी बात पर तनातनी की अशंकाय भी बन रही है ध्यान रखें अनावश्यक विवाद से आपको दूर रहना है मेटकल छेतर से जुड़े लोगों का समय अच्छा चल रहा है जो व्यापारी खाने पीने का रोजगार सुरू करना चाहते हैं उनको कुछ समय के लिए रुख जाना चाहिए दोस्तो प्रतियोगता की त्यारी करने वाले विद्यार्थियों को प्रफेशनली तरीके से पढ़ाई करनी चाहिए और खासत तोर पर उन प्रश्णों पर अधिक गौर करना चाहिए जो पिछले परिक्षाओं में यानि की पीछे के परिक्षाओं में पूछी गई है दोस्तो स्वास्त में गठियां रोगी जो हैं उनको दर्द का सामना करना पड़ेगा घर का महाल, शान्त रखने का पूरा प्रयास आपको करना चाहिए आज दोस्तो आज को दे व्यपारियों को मेडिकल से जुड़े समान का जनल स्टोर चलाने वालों को अच्छा लाव होगा विद्धार थी ओनलाइन काम कर रहे हैं तो डाटा शिक्क के और करके रखे दोस्तों अन्यता हैकर की चपेट में आपा सकते हैं स्वास्त सम्मंदित पुरानी दिक्कते हैं तो बढ़ सकती हैं सांस या सीने में तकलीफ की अंदेखी ना करें रिस्तों की डोर मजबूत रखने के लिए परिजनों से विश्वास कम ना होने दे आज के दिन नियंतरण से बाहर और विपरीद मतलब लिंग के लोगों के तरफ आ कर शितना हो विश्वास ना करें या अगर आप विश्वास करते हैं या अगर पूरुष है तो महिलाओं पर विश्वास ना करें, महिलाएं है तो पूरुषों पर विश्वास ना करें, अन्यत्ह भारे नुकसान आपको चुकाना पड़ेगा, जमीन या मकान की खरीधारी के लिए थोड़ा इंतेजार और कर रहे हैं लोगों को टार्गेट पूरे करने के लिए जो हैं मशक्कत करने पड़ सकती है परदर्शन पर फोकस बढ़ाने के अब शक्ता है बड़तन का कारोबार कर रहे हैं तो निराज ना हूँ भविस में परिस्तितियां आपके अनुकुल होने वाली हैं खाली समय का कठी न दूलित रखना चाहिए आपको आर्थिक मामलों में दोस्त और पडोसी आज मददगार बनेंगे उनकी राय को आपको महत्व देना चाहिए आज के दिन नियमों को बदलने की आविश्यक्ता है उन्ही कामों को लिख करें जिने पूरा करने में आप दक्ष है मन व्यतीत है तो हरुमान जी का ध्यान करना आपके लिए लावकारी रहेगा कारियस तल और नौकरी में वरिष्ट लोगों का प्रोथ साहन आपको मिलेगा नौकरी में पुराना रुका हुआ प्रमोशन मिलने की भी संभावना है खुद्रा बैपारियों को आर्थिक लाव मिलेगा फैस कारी रहेगा दोस्तों परिवार या दोस्तों के लिए घूमने भी आप जा सकते हैं बाहर आज के दिन गर में जोसी से भरा वहवार काम और चुनोतियों को आपके अनुकूल बना देगा कारेच छितर में नई नई उपलब्दियां पाने का और शर बनेगा हमेशा कुछ न मीना ने देख सामें विद्धार थी जो है हाईर स्टडी के लिए बाहर जाने का प्रयास कर रहे हैं तो सुब समचार सुनने को मिल सकता है सेहत में आज दिन लगबख समाने रहेगा साथी वेस्ट्विक महमारी के प्रती शावधानी आपको बरतनी चाहिए परिवर में लोगों के साथ छोटी कन्याओं को पढ़ने लिखने का समान गिफ्ट कर दीजे आज के दिन उचे मनोबल के बल पर आत्म विश्वास में कमी नहीं आने दीजे हार्ड वर्क करने में फोकस करना चाहिए आपको भागे से ज़्यादा कर्म प्रवल है कर्म शेतर से जुड़े ग्यान को अरजित करना मुख्य उदेश याज होना चाहिए चेफुरत हिस्रणी के करमचारियों को सुबह कामनाएं मिलने वाली है इसलिए जो है पियून ड्राइवर आदी को मतलब अगर आप क्या सपस हैं तो उनको सुबह कामनाएं दीजिए खुसकबरी उनके अहां आने वाली है तो सब व्यापारी परकों को आर्थिक चोट लग सकती है पैसे का लेन देन सोच समझकर करें स्वास्त के बाद करें तो गरवती महिलाएं जोहें जैसे की महिलाओं की बात कर रहें गरवती महिलाओं को सचेत रहना चाहीए सुख संसाधनों में बृद्धी होने की प्राबलेशम होना है किसी का धन वापस देना भोल गए हो तो आज वापस कर दीजे अन्यता परिशानी होगी आपको ही दोस्तो आज के दिन मन में शांती के लिए कुल देवी देवता का उपाशना करना चाहिए वर्तमान में उनका असरवाद अपेक्छित है नौकरी पिसा से जुड़े लोगों को आज जो है कुछ इतनाओ हो सकता है बहुत पुराने अनभावों के आधार पर आपका मुल्यांकन कर सकते हैं करवार के मामले में रियल स्टेट से जुड़े लोगों को बड़ी कामयाबी मिल सकती है बड़े खरिदार से शंपर्क जो है या मुलाकात के आसार दिखाई दे रहे हैं इससे आप अब लाव होता दिखाई दे रहे हैं अस्थमा मरीज शावधान रहें जरूरी उपायों को लेकर शतर करें परिवार में पिता या बड़े भाई से विवाद की सूरत है तो खुद आगे बढ़कर बात कर समधान निकालने का प्रयास करें और खुद शानत रहें आज के दिन दूसरों के साथ तालमेल दोनों के बीच मजबूती बना सकती है काम का बोज तनाव बढ़ाएगा इसके लिए आपको तयार रहना चाहिए आफिस में आप धैरियों कठोर मेहनत के बल पर सफल होंगे कपड़ों के व्यपारियों को लाव की शंबा होना है ऐसे में जो है प्रचार प्रशार को मजबूत रखे विद्यार थी उच्चे सिच्छा के लिए बाहर जाना चाहते हैं तो इस बार प्रयास पर शफल मिलें मतलब सफल होंगे इस बार अगर प्रयास अगर आज करते हैं तो दिन चलिया में परिवर्धन कर आप स्वस्त के प्रती सचेत रहा है और स्वस्त रहने का प्रयास करें अपनी बुरी आदतों को बदलिए परिवार में विवाय योग ये लोगों का रिस्ता का बात जो है आज चल सकता है घर में उनके विवा की बातें आज घर में हो सकती है तो आज के दिन आपको शान तर रहने की आवश्यक्ता है सभी से वहवार समान होना चाहिए गुरु का ध्यान करें संबहो तो गाय की शेवा करें इससे मान सक शान्ती मिलेगी बहुत से तालमेल बना कर काम करने की आवश्यक्ता है उनका दिया हर काम समय पर दाक्षेस्ता से पूरा करें विरोधी जो है पोजीसन बिगाड़ने का प्रियास कर सकते हैं करवार में टांसपोर्ट से जुड़ा काम करने वालों को ग्रहा को का खयालर रखना चाहिए सरकारी नियम कानूनों का पूरी तरह से पालन करें फिलाल जो है ग्रह की स्थितियां अच्छे मुनाफे का इशारा कर रही है मिर्च मसाला जो है आपकी शेहत बिगाड़ सकती है परिवार में कोई सदस से अचानक विमार पड़ सकता है उनके स्वास्त कभी खयाल आपको वाजर रखना चाहिए दोस्तो आज के दिन नकारात्मक विचारों से दूरी बनाए और सभी के साथ शहयोगी और स्नेह की भावना से काम करना चाहिए सहकर्मियों के कामकाज में हस्तचेप न करें बढ़ते विवादों को हवा नहीं देना चाहिए ये बातचीत के साथ विवादित मुद्दों को सुलजाने का प्रयास करें दोस्तो कारबारी इलक्ट्रोनिक सामान की अच्छे बिक्री से बढ़िया मुनाफ़ा कमा पाएंगे जिवावर्ग को गुपत बातें किसी से शेर नहीं करने चाहिए विद्यार्थियों को कठें बेशाओं का दोहराना चाहिए अगर परशान करते हैं तो सहत को देखते हुए वरतमान में यदि पेट में कोई समस्या है तो जो है सजग हो जाई परिवारी के बाद बिवाद के चलते परिस्तितियां कठें बनेंगी समझदारी से सहल निकालने का प्रियास करिया आज के दिन काफी शकरातमक महसूस करेंगे अप मीटिंग के दरान सजग रहने की अवश्यक्ता है अन्यता बहुत नाराज हो सकते है सरकारी विवाद में कारे रथ हैं अधिक परदशन से खोस होंगे हर्ड़ेर के करवारियों को लाव का बढ़िया मौका है पुराने गरहांकों का खयाल रखे हैं लाव के साथ साथ नए गरहांक भी लाएंगे खुदरा करवारियों को स्टॉक में वेराइटी लाने के अवश्यक्ता है पेरों में सूचन और दर्द के आशंका रहेगी प्रतिरोदक छमता बढ़ाने वाले ख़दे-पदार्थ बढ़ाएं ऐसे में दवाओं का प्रयोग कम से कम या डॉक्टर की सलाह से ही करें घर में जो है वहवार और क्रोध भरिवानी पर नियंतरन आपको रखने के अवश्यकता है आज के दिन मन शांत रखना है और मौन रहें अपने उर्जा को सही दिसा में लगाने का प्रयास करें अधिनस्तों की काम खाज पर पैनी निकाहर रखें टार्गेट पूरा करने के लिए शहकर्मियों से फोन पर शंपरक जो है आपको आज बनाना चाहिए दिया आप नया बिजनेस पार्टनर्सिप में करने जा रहे हैं तो नई भागीदारी पर आँख मोद कर भरोसा आज मत करिए तो दोस्तों यह आज का आपका राशिफ उम्मीद करता हूं दोस्तों यह वीडियो आप सभी को अच्छे लगी होगी अच्छे लगी तो लाइक करें चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करती है तो चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीड वीडियो के साथ तब तक के लिए जय श्रादे जय भूले नाथ हर हर महादे